हेलो दोस्तों, नमस्कार। मेरा नाम sajal gupta है। मेरी श्री pandokhar sarkar चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, मैं आप लोगों को बताना चाहता हूं कि सन 2019 से गुरुजी का जो darbar है उसमें कुछ चेंजमेंट आ रहे हैं, इसलिए मुझे ये वीडियो बनाना पड़ा। और दोस्तों, मैं आप लोगों को बता दूं कि pandokhar sarkar का जो darbar है उससे रिलेटेड एवं पूरी संपूर्ण जानकारी पंडोखर धाम से रिलेटेड, जो नए भक्त पंडोखर धाम जाना चाहते हैं और जो पुराने भक्त या कोई जानकारी चाहता हो तो इस वीडियो में संपूर्ण जानकारी है, तो आप इस वीडियो को अंत तक देखें। तथा इस वीडियो में लखनऊ दरबार जो कि छब्बीस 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 सत्ताईस अट्ठाईस दिसंबर दो हज़ार अठारह को होने वाला है, इस darbar की संपूर्ण जानकारी भी इसी वीडियो में आपको मिल जाएगी। चलिए तो दोस्तों शुरू करते हैं, आप इस वीडियो को एंड तक देखें। सबसे पहले आप लोगों को मैं दो हज़ार सन 2019 की बहुत बहुत शुभकामनाएं अभी से करना चाहता हूं। हालांकि ये 10 दिन पहले है, लेकिन आप लोगों को ढेर सारी शुभकामनाएं। आपका जो सन 2019 हो वो शुभ हो। और दोस्तों चलिए इसके साथ मैं पहले लखनऊ दरबार की जानकारी आप लोगों को दे देता हूँ। लखनऊ दरबार जो है वो 26, 27, 28 दिसंबर 2018 को लगेगा। समय इसका यह रहेगा एक बजे से दोपहर एक बजे से शाम पाँच बजे तक यह darbar बराबर चलेगा। और दोस्तों इस जगह का address काफ़ी लोगों ने मुझे कमेंट करके पूछा था, तो इसका address नोट कर लीजिए आप। KATHA STHAL SECTOR J निकट पकड़ी का पुल आशियाना लखनऊ। दोस्तों KATHA STHAL है, सेक्टर जे है, निकट पकड़ी का पुल, ये फेमस जगह होगी, निकट पकड़ी का पुल आशियाना लखनऊ उत्तर प्रदेश। तो दोस्तों लखनऊ में आपके लिए, लखनऊ वासी एवं आसपास के लोगों के लिए काफ़ी अच्छी बात होगी कि आपके शहर में लखनऊ में तीसरी बार यह darbar लग रहा है pandokhar sarkar का, तो आप उसमें ज़रूर शामिल हों। और <clears throat> अब दोस्तों मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ पंडोखर धाम से संबंधित जानकारी। तो दोस्तों जो लोग पहले सब लोगों को दिक्कत होती है कि पहुंचा कैसे जाए, क्या रूट हो गई, सबकी अलग-अलग डायरेक्शन है, तो मैं थोड़ा डिस्क्रिप्शन आप लोगों को देता हूं पहुंचने से रिलेटेड सारी जानकारी आपको इसी में मिलेगी। दिल्ली व आगरा की ओर से आने वाले लोग जो हैं वो जो बहुत से लोग ग्वालियर में रुक जाते हैं, तो आप ग्वालियर से वहाँ से बस से डायरेक्ट 110 किलोमीटर डबरा गोराघाट इंदरगढ़ होते हुए पंडोखर धाम पहुँच सकते हैं। ये दोस्तों ये रूट है ग्वालियर से बस से आप इंदरगढ़ होते हुए आप यहाँ पर पंडोखर धाम पहुँच सकते हैं। पूरा रूट 110 किलोमीटर का होता है। दोस्तों आप झांसी से चिरगांव से, जैसे अगर आप झांसी से आना चाहते हैं तो झांसी से आपके दो रूट बनते हैं। एक तो आपका जो है चिरगांव से होते हुए आप आ सकते हैं भांडेर के रास्ते होते हुए, और दूसरा आप दतिया से भांडेर होते हुए रास्ते आएंगे। जब आप दतिया से भांडेर होते हुए पंडोखर धाम जाते हैं तो यह सत्तर किलोमीटर का रास्ता पड़ता है।
झांसी और तीसरा दोस्तों मोठ से 30 किलोमीटर समथर होती है पंडोखर। अगर मैं आप लोगों को सजेस्ट करूंगा, अगर आप अपनी पर्सनल कार से हैं और आप कानपुर से आ रहे हैं, कानपुर उरई होते हुए, तो बीच में आपको मोठ रास्ता मिलेगा। मोठ से पंडोखर समथर होते हुए पंडोखर धाम आप आसानी से पहुंच सकते हैं। तो ये आपके लिए समय की बचत भी होगी और रास्ता भी शॉर्ट पड़ेगा अगर आप खुद की गाड़ी से हैं। वैसे मैं सजेस्ट करूंगा, वरना आप झांसी होते हुए ही आएँ, क्योंकि वाहनों की दिक्कत हो सकती है। वैसे आपको झांसी से कहीं कहीं कोई वाहनों की दिक्कत नहीं होगी। और दोस्तों मैं आपको सजेस्ट करूंगा, आप पंडोखर धाम जब पहुंच जाते हैं तो दोस्तों मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करता हूं, बहुत से लोगों के फ्रेंड्स लोगों के मतलब कमेंट आ रहा था कि उन लोगों का मतलब पैसे ले लिए जाते हैं एक्स्ट्रा। तो मैं दोस्तों आप लोगों को बता जाता हूँ कि जो आप पर्ची कटाते हैं अर्जी, वो उसमें आप नोट कर लीजिएगा, जन्म शक्ति पुंज बरहा मानव कल्याण संस्थान चैरिटेबल ट्रस्ट द्वारा जारी की गई दान रसीद अवश्य लें। जब आप कोई भी अर्जी कटाते हैं तो आपको, फिर से मैं रिपीट करता हूँ, जन्म शक्ति पुंज बरहा मानव कल्याण संस्थान चैरिटेबल ट्रस्ट द्वारा जारी की गई रसीद अवश्य लें। दोस्तों जितने की आप रसीद कटाएंगे उतने के ही आपकी रसीद कटेगी। और दोस्तों मैं आप लोगों को बता दूं कि आप सबसे पहले पंडोखर धाम में पर्ची ही कटवाएं, अर्जी कटवाएं, जिससे जो आपको नंबर आएगा उस नंबर के अनुसार आपकी गुरुजी से मुलाकात होगी। इसमें कोई विशेष घबराने की ज़रूरत नहीं। अब एक खुशखबरी इसके साथ और है आप लोगों के लिए, जो कि मैं आपको लास्ट में बताऊंगा। दूसरी चीज़ दोस्तों, पंडोखर धाम में सबसे पहले पहुंचकर आप अपनी अर्जी कटवा कर फिर आप जो है पुष्पवती घाट मैया के दर्शन करें, उसमें स्नान करें और वहाँ से जल लेकर सूर्य से बालाजी को चढ़ाएं, यहाँ मेन मुख्य पंडोखर धाम मंदिर में, हनुमान जी महाराज के मंदिर में। इसके बाद दोस्तों आप वहाँ पर पंडोखर धाम में चाल पंडोखा पंडोखर हनुमान जी महाराज के मंदिर में ग्यारह बार पंडोखर चालीसा करें और ग्यारह ओम नमः शिवाय की माला अवश्य करें। दोस्तों इसके बाद आप गुरुजी से मिलकर, अगर गुरुजी ने आपको जैसे पाँच अमावस्या करने को कहा या दो अमावस्या, एक अमावस्या, तीन अमावस्या, सात अमावस्या, ग्यारह अमावस्या, तो उस अनुसार ये दोस्तों करना ज़रूरी है। अगर आप अमावस्या नहीं करते हैं तो इसी प्रकार से होगा कि कर्म आपने नहीं किया, फल की आप इच्छा कर रहे हैं, इस प्रकार से कुछ होगा। तो आप अवश्य ही जो अगर अर्जी कटाते हैं, आप गुरुजी से मिलते हैं और अगर गुरुजी कहते हैं तो आप अपनी पेशी ज़रूर करें। हर हर महीने अमावस्या ज़रूर आएँ और करें और गुरुजी से मिलकर साइन कराकर उसमें जो विधि विधान होता है उसे पूर्ण तरीके से करें, तो आपका काम अवश्य बनेगा। दोस्तों और मैं आपको बताना चाहता हूँ, अब जनवरी का जो darbar है, जनवरी सन 2019 से गुरुजी ने ऐलान किया है कि जो darbar है वह 11 दिन का लगेगा। तो अभी जैसे दोस्तों अमावस्या से पंचमी तक darbar लगता था, तो इसमें काफ़ी लोग नहीं मिल पाते थे क्योंकि पाँच दिन का darbar होता था, काफ़ी भीड़ होती है होती थी। तो गुरुजी ने जो है जो darbar है आपका वो पन ग्यारह दिन का कर दिया है। मतलब जनवरी में जो आपका darbar होगा वो है पाँच तारीख से पंद्रह जनवरी दो हज़ार उन्नीस। दोस्तों नोट कर लीजिए, जनवरी में जो darbar हुआ वो पाँच जनवरी से दो हज़ार उन्नीस से पंद्रह जनवरी दो हज़ार उन्नीस। दोस्तों आपको मैं इसी वीडियो में जनवरी, फरवरी, मार्च तीनों माह का बता देता हूँ। तो फरवरी में जो है चार तारीख से चौदह तारीख और मार्च में जो है छः तारीख से सोलह तारीख। तो दोस्तों आपका एक ग्यारह दिवसीय darbar लगेगा अब पंडोखर धाम में ही, जगह पंडोखर धाम। तो और दोस्तों कोई भी रिलेटेड क्यूरी हो तो आप मुझे बता सकते हैं, कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं और आप मुझसे फेसबुक पर भी जुड़ सकते हैं। फेसबुक पर जुड़ने के लिए आप हमें sajal gupta pandokhar के नाम से सर्च कीजिएगा और आप रिक्वेस्ट कीजिएगा, मैसेज जो भी आपको ज़रूरत हो, जानकारी लेनी हो आप ले सकते हैं। पंडोखर धाम से संबंधित PHONE NUMBER आपको स्क्रीन पर डिस्प्ले हो जाएंगे या आप जो है नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख लीजिएगा या कमेंट में भी आपको पंडोखर धाम से जानकारी रिलेटेड मिल जाएगी, फ़ोन नंबर्स मिल जाएंगे। और दोस्तों मैं एक चीज़ और बताना चाहता हूँ, जो लोग किसी के संपर्क से आते हैं अच्छी बात है आते हैं, मगर किसी को भी आप किसी प्रकार का पैसा ना दें। आप जो पेशी कटवाने आते हैं स्वयं आकर कटवाएं। और मैं आपसे गुजारिश करूंगा किसी भी फ्रॉडपन में ना फंसें, जो दिए गए नंबर हैं केवल उन्हीं पर संपर्क करें, अन्य किसी व्यक्ति की बातों में ना आए। और मैं आपको दोस्तों एक चीज़ बता दूं, पंडोखर धाम में ऑनलाइन सिस्टम बिल्कुल भी नहीं है। ऑनलाइन सिस्टम का मतलब आप समझ जाइए कि ऑनलाइन पैसा ट्रांजैक्शन नहीं होता है, ऑनलाइन नहीं लेते। हालांकि बाकी पूरा रिकॉर्ड वहाँ पर उपलब्ध है। पंडोखर धाम का जितना भी चैरिटेबल जितना दान आता है मंदिर बन, बन, बनाने के लिए, तो वो पूरा उसका सब कुछ लिखित में है, मतलब कि कंप्यूटर में है, लेकिन ऑनलाइन ट्रांजैक्शन वहाँ नहीं होता, इसलिए आप लोग कैश लेकर चलें। और वहाँ पर ऐसी एटीएम वगैरह, उतना गांव का एरिया है तो इतना एटीएम व्यवस्था नहीं है। अब दोस्तों बात आती है जब आप पंडोखर धाम जाते हैं तो आपके मन में सवाल आते हैं कि वहाँ पर भोजन की क्या व्यवस्था होगी, रुकने की क्या व्यवस्था होगी। तो दो, दोस्तों आप चिंता मत कीजिए, जब इतना बड़ा धाम है तो वहाँ पर कुछ ना कुछ व्यवस्था आप लोगों के लिए की गई होगी। तो रुकने के लिए व्यवस्था, जैसे सब लोग सोते हैं, सब लोगों को जो व्यवस्था प्रोवाइड कराई जाती है वो आप लोगों को भी प्रोवाइड कराई जाएगी। और दोस्तों खाने के लिए वहाँ पर मैं कई बार बता चुका हूँ, पचास रुपये साठ रुपये में थाली मिल जाती है, वहाँ अन्य सामान भी आपको मिल जाता है, कहीं कोई दिक्कत नहीं होती है। लेकिन वीआईपी जैसी सुविधा आपको वहाँ पर उपलब्ध नहीं हो पाएगी क्योंकि मंदिर निरंतर बन रहा है और धीरे धीरे प्रोग्रेस हो रही है, तो ऐसी वीआईपी जैसी कोई व्यवस्था है नहीं क्योंकि गांव का एरिया है। और दोस्तों।
और कोई जो भी जानकारी आप लोग मुझसे चाहते हैं आप हमें कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा। और इसके अलावा जो भी आप लोग मतलब चाहते हो, और मेरा वीडियो बनाने का मकसद मैं आप लोगों को बता दूं सिर्फ एक ही रहता है कि आप लोगों तक सही जानकारी पहुंचे, किसी भी फ्रॉडपन में आप लोग ना फंसें। क्योंकि दोस्तों देखा गया है, क्योंकि फेसबुक के माध्यम से आपसे कोई भी जुड़ जाएगा, आपका नंबर निकाल कर कोई भी जुड़ जाएगा आपसे, लेकिन इसमें दिक्कत हो सकती है। इसलिए मैं आप लोगों से कहूँगा। और आप लोग जब pandokhar dham जाते हैं तो ट्रेन से जाते होंगे, बहुत से लोग बस से आते होंगे, तो आप लोग आपस में अपनी चर्चा करते हैं। pandokhar dham में आप किसी को भी अपनी समस्या बिल्कुल भी नहीं बताइएगा। दोस्तों ये मैं आप लोगों से अपनी अपनी तरफ से रिक्वेस्ट करूँगा, अगर आपको pandokhar dham को परखना है, बहुत से लोगों के मन में रहता है कि शायद मैंने किसी को बता दिया होगा, तो दोस्तों इसलिए मैं आपसे कह रहा हूँ, आप लोग जब गुरुजी आपके साथ जब कुछ chamatkar होता है तो बहुत से लोगों को मन में डाउट आता है कि ऐसा शायद हो सकता है उन्होंने मतलब आ, मेरे बारे में जानकारी कर ली हो। तो आप लोग अपना किसी को कोई भी जानकारी ना दें। केवल जब आप अर्जी कटाते हैं तो केवल आपसे आपका नाम पूछा जाता है और PHONE NUMBER पूछा जाता है, दो एक दो या आप कहाँ से आए हैं, तीन जानकारी पूछी जाती है। इसके अलावा और कोई आपसे कोई सवाल नहीं करेगा। तो आप किसी को अपनी समस्या भी ना बताएं, किसी को अपनी प्रॉब्लम बिल्कुल भी ना बताएं, चाहे आप मुझसे बात करें या जिससे आप फ़ोन पर बात करें जानकारी हेतु, आप किसी को भी अपनी समस्या बिल्कुल भी ना बताएं। दोस्तों यही मेरे बताने के लिए था कि लखनऊ दरबार जो कि छब्बीस सत्ताईस अट्ठाईस address मैंने आपको बता ही दिया है, और जो दो हज़ार उन्नीस में darbar लगेगा वो ग्यारह दिन का darbar लगेगा। तो ये बहुत ही अच्छी बात है। अब लोग आप, आप लोगों को कोई दिक्कत भी नहीं होगी आने जाने में और रुकने में। और आशा करता हूँ कि आप लोग गुरुजी से जब मिलेंगे तो आप समय का वो नहीं रहेगा और भीड़ के हिसाब से थोड़ा-थोड़ा समय सबके लिए निकालना पड़ता है, तो गुरुजी अपना पूर्ण प्रयास करते हैं। और जिन लोगों ने भी गुरुजी के ऊपर निजी ज़िंदगी पर उनकी कमेंट कसे थे, उनका जवाब गुरुजी ने वीडियो में दिया था, जो कि डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी। गुरुजी का जो darbar दिसंबर में लगा था उसमें गुरुजी ने उन्हें कसकर जवाब दिया, जो लोग गुरुजी का विरोध कर रहे थे उनकी पर्सनल लाइफ को लेकर।